हेलो एवरीवन, आज है 20 सितंबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Adani Power के बारे में। देखिए, Adani Power ने आज सुबह सुबह सबको डरा के रखा हुआ था, मतलब सब लोग डरे हुए थे। और इवन जब मैंने भी आज अपना ज़रोधा ऐप ओपन किया तो मुझे Adani Power ट्रेड करता हुआ नज़र नहीं आया। मतलब मैं ओपन कर रहा हूँ, मुझे दिख नहीं रहा कि आज कितना ऊपर है कितना नीचे है। इवन अभी भी वो चीज़ देखने को मिल रही है, लेकिन डरने की ज़रूरत नहीं है, वो ट्रेड कर रहा है। लेकिन Adani Power में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है अभी के दौर में। तो वीडियो में हम बात करेंगे कि 97 पे आ चुका है, साढ़े तीन परसेंट की गिरावट है और एक बहुत बुरी खबर Adani Power के लिए है। तो वीडियो में हम उसके बारे में भी चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी उसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो बात करते हैं Adani Power की। 97 रुपीस का शेयर है, आज भी तीन परसेंट की गिरावट है और पिछले एक महीने में अगर देखें तो 25 परसेंट से भी ज़्यादा का ग्रोथ है। हालांकि टूट चुका था ये, 73 पे था, बड़ी रफ्तार पकड़ी, टूट के नीचे आया, रफ्तार पकड़ी और अभी उसी के आसपास घूम रहा है। लेकिन एक बुरी खबर इसका इंतज़ार कर रही है और यही वजह है कि आज शेयर आपको तीन परसेंट डाउन देखने को मिल रहा है। कि Adani Power अगर हम देखें तो भैया सुप्रीम कोर्ट ने जो 2019 में अपने फैसला सुनाया था उस पर पुनः विचार करेगा। आप देखिए 2019 में अदानी के फेवर में एक फैसला आया था, उसके बारे में अगर हम देखें तो सुप्रीम कोर्ट Adani Power और गुजरात ऊर्जा विकास निगम मामले में 2019 में दिए गए अपने फैसले पर फिर से विचार करने को तैयार हो गया है। एक्चुअली दो साल पहले क्या हुआ था कि देश की सबसे बड़ी अदालत जो है उन्होंने बिजली खरीदने के अग्रीमेंट को रद्द करने के Adani Power के फैसले को सही ठहराया था। ठीक है, तो मतलब Adani Power उस वक्त जीत गया था और जो भैया गुजरात ऊर्जा विकास निगम जो है वो हार गए थे उस वक्त। ठीक है, लेकिन अब क्या है कि भैया गुजरात ऊर्जा विकास निगम ने पिटीशन फाइल करी दोबारा से और आप देखिए कि सब सुप्रीम कोर्ट तैयार हो गया है इस मामले की भैया जांच करने मतलब सुनावनी करने के लिए। अब देखिए सुप्रीम कोर्ट ने पुनः विचार, विचार याचिका खारिज कर देने के बाद इस दाखिला किया जाता है और इस मामले की सुनवाई 30 सितंबर को होगी। इसका असर अदानी के शेयर पर पड़ने का भी अनुमान है और डेफिनेटली आज गिरावट आपको देखने को मिली है। देखिए हारने के बाद उन्होंने भैया पिटीशन दाखिल करी और इस पर फिर से पुनः विचार करने को भैया मान गया है ये, और 30 सितंबर को अदालत में इसकी कार्रवाई आपको देखने को मिल सकती है। अब पूरा मामला क्या था अगर वो, अगर हम वो देखें तो अदानी ग्रुप और ये जो गुजरात ऊर्जा निगम है उसका ये मामला 2010 का है। 2010 बहुत पुराना है। तब गुजरात इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन ने Adani Power और ये जो गुजरात ऊर्जा विकास निगम है से हुए पावर परचेज अग्रीमेंट को गलत तरीके से रद्द करने का आरोप लगाया था।
ठीक है, मतलब ये Adani Power ने भैया इसको गलत तरीके से रद्द कर दिया था, जो उनको नहीं करना चाहिए था। इस मामले में ट्रिब्यून का जो फैसला अदानी ग्रुप के पक्ष में आया था और तब से उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का जो दरवाज़ा है वो खटखटाया भी था। और यहाँ पर 2019 में तो अदानी ग्रुप जीत गया था, मतलब Adani Power जीत गए थे, लेकिन अब दोबारा से सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ठीक है चलो भैया हम इसको भी सुन लेते हैं, और फिर से कोर्ट बैटल शुरू होने वाला है। Adani Power अगर देखा जाए तो देखो एक महीने में आपको 25% का, का रिटर्न दिखेगा, एक साल में भी देखे तो 160% का रिटर्न दिखेगा। लेकिन शेयर बहुत ही ऑड इवन तरीके से यहाँ पर चल रहा है। जब तेज़ी आती है, बड़ी रफ्तार आती है, फिर रुकता है, बड़ी रफ्तार आई और उसके बाद लगातार ये टूट गया। और हालांकि ये जो गिरावट थी वो लाजमी भी थी क्योंकि शेयर बहुत ज़्यादा ओवर वैल्यूड हो चुका था और पूरा ग्रुप, अदानी ग्रुप के जितने भी शेयर्स थे वो बड़ी रफ्तार पकड़ रहे थे, रोके नहीं रुक रहे थे भैया। पी रेशो हजार तक पहुंच गया था कुछ कुछ कंपनियों का। तो तो ये बहुत ही मतलब कह सकते हैं। और इवन बाद में जब पता चला कि भैया एफ आईल्स वाले ही ज़्यादातर इन्वेस्ट यहाँ पर कर रहे हैं, कुछ कुछ एफ आईल्स तो ऐसे हैं जिन्होंने सिर्फ अदानी ग्रुप में ही खरीदारी करके रखी हुई है, बाकी किसी कंपनी में वो खरीदारी कर ही नहीं रहे। जनरली एफ आईल्स ऐसा करते नहीं हैं। और ये चीज़ सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिली और यही पूरा मामला था। और काफ़ी ज़्यादा मैं इसके ऊपर बात कर भी चुका हूँ तो भैया लंबा नहीं खींचूंगा इसको। ओवरऑल अगर एक बड़ी खबर जो है वो यही है कि जो बड़ी अदालत है वो इसके ऊपर फैसला सुनाने वाली है और देखना होगा कि आने वाले वक्त में क्या होता है इनके लिए। ओवरऑल Adani Power की अगर मैं बात करने जाऊँ तो देखो Adani Power ने लॉन्ग टर्म में बैंक एफडी जितना भी रिटर्न कमा कर नहीं दिया है। रीज़न ये है कि भैया पावर कंपनियां अभी फोकस में आई है, इससे पहले कोई पूछता भी नहीं था। डेढ़ दो साल पहले पावर कंपनियों को कोई पूछता भी नहीं था, कोई खरीदता भी नहीं था यहाँ पर। लेकिन जब से शुरुआत हो रही है, चर्चा हो रही है इलेक्ट्रिफिकेशन की, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की, तब से जो आग उगली है, रिन्यूएबल एनर्जी की जो चर्चा हो रही है, तब से तब से इसने आग उगली है। और सिर्फ Adani Power ही नहीं, सभी कंपनियां, टाटा हो या और कोई हो, सभी कंपनियां दौड़ रही है, बड़ी रफ्तार से दौड़ रही है। हालांकि डिविडेंड भी पे नहीं कर रहा है ये Adani Power. खरीदने का सही मौका है और ये कह रहे हैं भैया टिकर टैप, मैं नहीं कह रहा हूँ। और रेड फ्लैग्स काफ़ी ज़्यादा है क्योंकि प्रमोटर के बहुत सारे शेयर्स गिरवी पड़े हुए हैं। इतनी बड़ी गिरावट आने के बावजूद जो 160 165 पे शेयर पहुंच गया था, जो अभी 100 रुपये से भी कम है, फिर भी इसका पी रेशियो 30 का है अभी और सेक्टर पी 24 का है, मतलब अभी भी थोड़ा सा महंगा आप कह सकते हो और हाईली वॉलेटाइल शेयर है ये। होल्डिंग्स की अगर हम बात करने चाहें, होल्डिंग्स तो देखो मामला पूरा यहीं पे था। 75% की होल्डिंग प्रमोटर लेकर बैठते हैं और सत्रह परसेंट की, सत्रह अठारह परसेंट की होल्डिंग एफ आईल्स लेकर बैठते हैं।
बहुत स्मार्टली तरीके से म्यूचुअल फंड और डोमेस्टिक वाले हाथ नहीं डालते। देखिए कंपनी अगर फंडामेंटली इतनी ही ज़्यादा स्ट्रांग होती तो बड़े फंड हाउसेस हाथ क्यों नहीं डालते वहाँ पर, क्योंकि भैया रिस्क बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व है यहाँ पर और बहुत महंगे भी हो चुके हैं। देखिए खरीदारी करी किन्होंने थी, सितंबर में अगर मैं जाऊँ, सितंबर 2020 में जाऊँ तो रिटेल वालों के पास सिर्फ 3% की होल्डिंग थी और अभी रिटेल वालों के पास होल्डिंग है 6% से भी ज़्यादा की, मतलब खरीदारी वही कर रहे थे और एफ आईज और अदर पार्टी वाले उनको थोड़ा थोड़ा करके माल चिपकाए जा रहे थे। और दूसरी प्रमोटर की बहुत बड़ी होल्डिंग यहाँ पर गिरवी भी नजर आती है। अब देखिए प्रमोटर के पास भले ही 75% की होल्डिंग है, लेकिन उसमें से 21.5% की होल्डिंग प्रमोटर की गिरवी पड़ी हुई है, तो ये भी एक दिक्कत है। देखिए Adani Power, देखो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कंपनी खराब है, जी नहीं, खराब नहीं है, लेकिन महंगी है, ठीक है। शेयर खराब नहीं है इसका, लेकिन महंगा है और वर्थ नहीं है, इतना महंगा वर्थ नहीं लगता है मुझे। 97 रुपीज़, 100 रुपये के आसपास तो भैया मैं यहाँ पर कभी भी बाइंग ना करूँ, ये मैं हर बार बोल चुका हूँ और मैं आगे भी ये चीज़ कहूँगा जब तक जब तक फंडामेंटली चीज़ें यहाँ पर क्लियर नहीं होती है। देखिए दो बड़ी चीज़ें यहाँ पर चल रही है। पहली चीज़ ऑलरेडी चल रही थी भैया, इनके Adani Power की जो डीलिस्टिंग को लेकर चर्चा थी पिछले साल, उसको लेकर सेबी अभी भी जांच कर रहा है। दूसरी ये एक और केस निकल आ गया, आ गया और उसमें भी 2019 में Adani Power जीत गया था। अगर हार गया होता और दोबारा निकल के आता तो मान सकते कि अच्छा चलो भाई ये बहुत अच्छी खबर है, लेकिन Adani Power जीत गया था और अब भैया मामले में पुनः विचार किया जाएगा, तो शायद हो सकता है कि Adani Power फिर से जीते या फिर हार भी जाए, लेकिन चांसेस तो भैया अगर हार गए तो भैया दिक्कत तो होगी, बड़ी पेनल्टी चुकानी पड़ेगी इन सारी चीज़ों की। तो Adani Power देखो बुरी कंपनी नहीं है, अगेन मैं कहता हूँ बुरी कंपनी नहीं है, ज़रूर ज़रूर आप अगर लॉन्ग टर्म में देखोगे इसको तो 120-130 रुपए के आसपास आराम से नजर आएगा, लेकिन बड़े लॉन्ग टर्म की मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर। और शॉर्ट टर्म में भी अगर चला गया तो दोबारा बहुत जोर से पटकेगा नीचे, उस चीज़ को भी याद रखिए। तो Adani Power मैं रिकमेंड नहीं करूँगा अभी, मैं यही कहूँगा कि अगर आपको खरीदारी ही करनी है तो आप टाटा पावर में खरीदारी कर लो, ठीक है। Adani Power को मत छुओ अभी के लिए। हाँ मौका बनेगा यहाँ पर 80-75 रुपए के आसपास मिले, 75 के आसपास मिले ही तो खरीदारी के मौके होंगे यहाँ पर, उससे पहले नहीं, उससे पहले नहीं। मुझे लगता है कि खरीदारी के मौके और बहुत ही हाईली वॉलेटाइल है। अब ये न्यूज़ पर ट्रेड कर रहा है, फंडामेंटल्स उतने अच्छे नहीं है, अब ये न्यूज़ पर ट्रेड कर रहा है। अच्छी न्यूज़ आ गई तो भैया दौड़ गया, अच्छी न्यूज़ नहीं आई तो फेंक दिया नीचे। तो उस चीज़ को याद रखिए। Adani Power डेफिनेटली मुझे नहीं लगता कि अभी कोई मौके बन रहे हैं यहाँ पर, और चीज़ें भी उनके फेवर में नहीं है भैया, एक के बाद एक केस खुल रहे हैं और अच्छे नहीं हैं इनके लिए। ओवरऑल मैं इतना ही कहूँगा। तो Adani Power को लेकर वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, और Adani Power के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.